प्रिय विद्यार्थियों, स्वागत आपका SHRI SHYAM COLLEGE BHADRA के यूट्यूब चैनल पर। देखिए, हम बात कर रहे हैं B.A. थर्ड ईयर और इसके अंतर्गत हम बात कर रहे थे GEOGRAPHY से संबंधित, और हमारा जो टॉपिक था वो था भारत का अपवाह तंत्र। ये हम बात कर रहे थे, इसके कुछ अंतिम चरणों की हम बात कर रहे थे, जिसके अंतर्गत जो कई बार जो अंतर स्पष्ट होता है हिमालयी व प्रायद्वीपीय अपवाह तंत्र, इसके अंदर अंतर स्पष्ट करना था हमें। एक तो हिमालयी अपवाह तंत्र हमने देख लिया था और एक हमने देखा था प्रायद्वीपीय अपवाह तंत्र। अब कुछ अंतर हमने देख लिया था, चार अंतर स्पष्ट हुए थे हमें। हमने देखा था कि जो हिमालय के अंतर्गत बात करेंगे तो हिमालय के अंतर्गत जो नदियां हैं उस नदियों की लंबाई की बात करेंगे, नदी की लंबाई अधिक, यहाँ क्या थी, कम थी। दूसरा हमने देखा था जल ग्रहण क्षेत्र, ये भी क्या था, यहाँ अधिक, और इस साइड में बात करेंगे तो जल ग्रहण क्षेत्र क्या था, कम था। फिर हम हमने बात की थी तीसरे पॉइंट की, नदियों की संख्या, नदियों की संख्या यहाँ अधिक और यहाँ कम। फिर हमने देखा था वर्ष वर्ष भर बहती हैं ये वर्षा ऋतु। ये चार पॉइंट हमने बातें कर लिए थे। अब इससे आगे अंतर एक स्पष्ट हो रहा है कि हमने जब हिमालय की बात की थी तो बात की थी कि नदियां जो है हिमालय की गहरे गौर्ज का निर्माण करती हैं, महाखड्ड का निर्माण करती हैं। ये नदियां जो हैं प्रायद्वीप की उथली घाटियों का निर्माण करती हैं। अब देखिए, गहरे गोर्ज का निर्माण करने का मतलब ये है कि इस प्रकार से खड्डा हो जाता है, बहुत बड़ा खड्डा हो जाता है, ये होता है गोर्ज। और एक हम बात करते हैं उथली हुई घाटी, उथली हुई घाटी की बात करते हैं तो ये गहरा नहीं होता है, ये थोड़ा कम गहरा होता है, जिसके कारण हमें क्या नज़र आती है, उथली घाटी नज़र आती है। और ये जो प्रायद्वीपीय अपवाह तंत्र की जितनी भी नदियां हैं ये उथली घाटियों में बहती हैं। आगे एक पॉइंट की बात करेंगे कि यहाँ पर विसर्प बनाती हैं नदियां हिमालय के अंतर्गत, और इससे क्या होता है, मार्ग परिवर्तित होता है। तो हिमालय की नदियां अपना मार्ग परिवर्तित करती हैं, साथ साथ में क्या बनाती हैं, विसर्प बनाती हैं। और यहाँ पर कोई विसर्प नहीं बनता है और इनका जो मार्ग होता है वो बिल्कुल क्या होता है, सीधा मार्ग होता है। क्या होता है, सीधा मार्ग होता है बिल्कुल, क्योंकि ये जब जैसे ही पर्वतीय क्षेत्र से निकलती हैं तो इनकी लंबाई क्या होती है, प्रायद्वीपीय अपवाह तंत्र में जितनी भी नदियां हैं इनकी जो लंबाई होती है वो लंबाई कम होती है, और कम होने के कारण क्या है, ढलान अधिक होता है, लंबाई कम होती है, जिससे ये क्या है, कुछ ही दूरी पर बहकर किसमें, बंगाल की खाड़ी में मिल जाती है। इनकी दूरियां अधिक हैं। अगले पॉइंट की बात करेंगे तो सिंचाई। हिमालय की नदियों से क्या होती है, सिंचाई की जाती है, लेकिन यहाँ हम बात करेंगे तो सिंचाई नहीं की जाती है प्रायद्वीपीय अपवाह तंत्र की नदियों से। अगला एक पॉइंट और देखेंगे हम कि जो हिमालय की नदियां हैं वो कैसी दिखाई देती हैं, बाल्यावस्था में दिखाई देती हैं, और प्रायद्वीपीय अपवाह तंत्र की नदियां क्या है, अभी प्रौढ़ावस्था में हैं। कौन सी अवस्था में है, प्रौढ़ावस्था। बाल्यावस्था और प्रौढ़ावस्था का तात्पर्य कैसे लिया गया है, देखिए एक आम मनुष्य के जीवन से इनका रिलेशन स्पष्ट किया गया है। स्पष्ट में देखिए, हमने जब भी बात की थी तो ये जो प्रायद्वीपीय क्षेत्र हैं, ये प्रायद्वीपीय क्षेत्र हमने बात की थी क्या है, पुराना है। किसकी अपेक्षा, हिमालय की अपेक्षा। हिमालय का जो क्षेत्र है वो क्या है, नवीन है। नवीन है, नया है। तो जब बच्चा जन्म लेता है तो वो सबसे पहले किस अवस्था में होता है, जैसे शेष अवस्था की बात करते हैं उसके बाद में बाल्यावस्था की। तो और धीरे धीरे वो जैसे ही बड़ा होता है, पुराना हो जाता है, तो वो किस में आ जाता है, प्रौढ़ावस्था या किशोरावस्था की बात करते हैं, वहां आ जाता है। तो इसका संबंध किससे बताया गया है कि ये तो प्रौढ़ावस्था में और ये अभी क्या है, बाल्यावस्था में स्पष्ट होता है ये अपवाह तंत्र। और इसमें जो नदियां हैं वो अभी नवीन स्थिति में हैं, बाल्यावस्था में, और ये नदियां पुरानी हो चुकी हैं प्रायद्वीपीय अपवाह तंत्र की नदियां। तो ये स्पष्ट हुआ। एक और है कि हिमालय की नदियां पूर्ववर्ती हैं, पूर्ववर्ती हैं, और ये जो नदियां हैं ये अनुवर्ती हैं। क्या हैं, अनुवर्ती हैं। पूर्ववर्ती और अनुवर्ती का मतलब है क्या है, देखिए पूर्ववर्ती वो होती हैं कि निर्माण से यहाँ पर ये क्षेत्र है, यहाँ पर कोई नदी बह रही थी। अब इस क्षेत्र का क्या हो गया? उत्थान हो गया। क्या हो गया? उत्थान हो गया। जो क्षेत्र जिसमें नदी बह रही थी ये क्षेत्र उत्थान हो गया, ऊपर की ओर खिसक गया। किसके कारण? प्लेटों के संचलन के कारण वो क्षेत्र क्या हो जाता है? ऊपर उठ जाता है। जैसे हिमालय का निर्माण हुआ है, तो हिमालय के क्षेत्र में जैसे वो पर्वत बने तो जो नदियां पहले गुजरती थी वो नदियां उत्थान के बाद में भी क्या है, उसी मार्ग में बह रही हैं। उत्थान हो गया लेकिन उसी मार्ग में बह रही उत्थान के बाद में, तो ऐसी नदियों को क्या कहते हैं? पूर्ववर्ती कहते हैं। पहले जो मार्ग था उसी मार्ग पे बह रही है वो नदियां, वो क्या होती हैं? पूर्ववर्ती होती हैं। और अनुवर्ती होती हैं वो नदियां होती हैं अनुवर्ती, जो जैसे थी वैसे ही हैं, आसपास में जो उत्थान है वो उत्थान नहीं हुआ है, कोई उत्थान नहीं हुआ है, नहीं वहाँ पर कोई बदलाव दिखाई दिया है। जैसे नदियाँ थी वैसे ही बह रही हैं और आसपास के एरिया जो है वो एरिया वैसा ही है आज भी, कोई बदलाव नहीं है। यहाँ बदलाव होने के बाद में भी वो ऐसी बह रही है, यहाँ बगैर बदलाव के वो नदी बह रही है, तो उसको हम क्या बोलेंगे? अनुवर्ती बोलते हैं। अब उसके बाद में देखिए डेल्टा की बात करते हैं हम। हिमालय की जो नदियां हैं वो बड़े बड़े डेल्टा का निर्माण करती हैं और प्रायद्वीपीय अपवाह तंत्र की नदियां छोटा डेल्टा, छोटे डेल्टा का निर्माण करती है। और साथ साथ में इसकी जो दो नदियां हैं, नर्मदा और तापी नदी हैं, ये क्या करती है? ये डेल्टा का निर्माण नहीं करती हैं बल्कि ज्वार नदमुख का निर्माण करती है। तो ये प्रायद्वीपीय अपवाह तंत्र और हिमालयी अपवाह तंत्र के अंतर्गत जो अंतर था, क्या क्या अंतर हमें दिखाई दिया जब हमने नदियों का अध्ययन किया है, तो उस अंतर को हमने कुछ दस एक पॉइंट हैं इसमें हमने देख लिया है। अब हम आगे एक अगला टॉपिक लेंगे, यूनिट नंबर दो के अंतर्गत हैं। हम बात करेंगे अब भारतीय कृषि से संबंधित। भारतीय अपवाह तंत्र का टॉपिक हमारा कंप्लीट हो गया है। अब हम बात करेंगे आगे भारतीय कृषि से संबंधित बात करेंगे कि भी क्या क्या विशेषताएं इसके अंतर्गत हैं, कौन कौन सी फसलें हैं, ये चीज़ हम देखेंगे।
कृषि, ठीक है। कृषि की बात करते हैं तो देखिए कृषि का अध्ययन क्यों किया जाता है, इसके पीछे रीजन क्या है, ऐसा क्यों हम अध्ययन करते हैं, फसलों का अध्ययन करते हैं, भारतीय कृषि की समस्याएं, भारतीय कृषि की विशेषताएं और समस्याओं का उपाय, ये अध्ययन क्यों किया जाता है, कृषि का महत्व क्यों दिया जाता है इतना। देखिए कृषि को महत्व इसलिए दिया जाता है कि जो हमारी अर्थव्यवस्था है, राष्ट्रीय अर्थव्यवस्था की बात करेंगे तो राष्ट्रीय अर्थव्यवस्था में कृषि का महत्वपूर्ण योगदान होता है। और हम विकास की बात करते हैं किसी क्षेत्र की, तो वहाँ की क्या देखेंगे हम, अर्थव्यवस्था को काउंट किया जाता है। साथ साथ में अर्थव्यवस्था के साथ साथ में क्या क्या इंफ्रास्ट्रक्चर जो है वहाँ पर स्थापित किया गया, ये भी हम देखते हैं। अब देखिए राष्ट्रीय अर्थव्यवस्था में महत्वपूर्ण योगदान है, इसलिए भारतीय कृषि का बहुत ज़्यादा महत्व है। उन्नीस सौ पचास और इक्यावन का जो दशक था, उस दशक में देखिए भारतीय अर्थव्यवस्था में कृषि एक क्षेत्र है सिर्फ, इस क्षेत्र का योगदान कितना था, पचपन पॉइंट चालीस। मान लो भारत को सौ रुपये प्राप्त हुए हैं एक वर्ष के अंतर्गत, मान लो सौ रुपये भारत को प्राप्त हुए, भारत सरकार को, उसमें से पचपन रुपये चालीस पैसे कहाँ से प्राप्त हुए हैं, कृषि क्षेत्र से प्राप्त हुए। इसके अलावा औद्योगिक हैं, परिवहन हैं, व्यापार हैं, ये भी है कुछ, ठीक है, लेकिन सबसे ज़्यादा कृषि से हमें प्राप्त हुआ है। जो हमारी जी डी पी है, उस जी डी पी में हिस्सेदारी कृषि की ज़्यादा थी। कब? उन्नीस सौ पचास इक्यावन। जैसे जैसे हम बात करेंगे समय बढ़ता गया, दो हज़ार तेरह चौदह की हम बात कर रहे हैं, तो धीरे धीरे कृषि का जो महत्व था वो क्या होता चला गया, कम होता हुआ चला गया। तो यहाँ इसका प्रतिशत है तेरह पॉइंट नौ प्रतिशत रह गया है। भारतीय अर्थव्यवस्था की बात करेंगे, राष्ट्रीय अर्थव्यवस्था की बात करेंगे, जिसके अंतर्गत कृषि का योगदान कितना रह गया है दो हज़ार तेरह चौदह के अनुसार तेरह पॉइंट नौ प्रतिशत रह गया है। अब देखिए भारत की दो तिहाई जो जनसंख्या है वो जनसंख्या किस कार्य में संलग्न है? दो तिहाई जनसंख्या कृषि क्षेत्र में संलग्न है और भारत का लगभग पचपन प्रतिशत जो क्षेत्र है वो कृषि भूमि क्षेत्र हैं और कृषि भूमि क्षेत्र होने के कारण क्या है, दो तिहाई जनसंख्या किस पर निर्भर करती हैं, कृषि पर निर्भर करती हैं। इसलिए तो हम कहते हैं ना, भारत एक भारत एक कृषि प्रधान देश है। क्यों? क्योंकि इसमें कृषि क्षेत्र कितना है, पचपन प्रतिशत, और उसकी जनसंख्या है दो तिहाई, वो भी क्या कर रही है, कृषि पर निर्भर है। तो भारत एक <clears throat> कृषि प्रधान देश है। अब भारतीय कृषि के अंतर्गत कौन कौन सी फसलों का उत्पादन किया जाता है? देखिए, फसलें बहुत प्रकार की होती हैं, खाद्यान्न फसलें होती हैं, व्यावसायिक फसलें भी होती हैं जिनका उत्पादन सिर्फ व्यापार की दृष्टि से किया जाता है। तो भारत किन फसलों को महत्व देता है? भारत खाद्यान्न फसलों का ज़्यादा उत्पादन करता है और खाद्यान्न फसल को ही ज़्यादा महत्व देता है। क्यों देता है खाद्यान्न फसलों का? देखिए, जैसे जैसे जनसंख्या का दबाव बढ़ता गया तो भारत ने अपने जीविकोपार्जन के लिए, मनुष्य के जीवन के लिए किन फसलों का उत्पादन करना शुरू कर दिया? खाद्यान्न। देखिए, मनुष्य को ऊर्जा हेतु भोजन की आवश्यकता होती है और उस भोजन के लिए हम फसलों का उत्पादन करते हैं। तो हम भोजन के रूप में जो खाद्य पदार्थ लेते हैं उन्हीं फसलों का हमने क्या किया है, उत्पादन करना शुरू कर दिया। इसलिए खाद्यान्न फसलें हैं उसका जो वितरण है, वो एरिया है, वो क्या होता हुआ चला गया, बढ़ता हुआ चला गया। क्यों चलता चला गया? क्योंकि जो जनसंख्या दबाव है वो भी क्या हो गया, धीरे धीरे बढ़ता हुआ चला गया। और यहाँ पर हमें व्यावसायिक जो कृषि है वो कम स्पष्ट होती है। व्यावसायिक कृषि या व्यावसायिक फसलों का उत्पादन वो कम क्यों है? क्योंकि देखिए, एक तो जो भूमि का जो कृषि योग्य भूमि है वो कम दिखाई दे रही है। दूसरा कारक जो सबसे महत्वपूर्ण इफेक्ट कर रहा है कि जो जनसंख्या है वो जनसंख्या का दबाव धीरे धीरे क्या है, अधिक है। जनसंख्या का दबाव क्या है, धीरे धीरे अधिक बढ़ता हुआ चला जा रहा है। और भारतीय लोगों के लिए भारतीय जनसंख्या में जो वृद्धि हुई है उस जनसंख्या की दृष्टि से देखा जाए तो खाद्यान्न फसलों का उत्पादन करना बहुत ही आवश्यक हो गया है। लेकिन जो भारतीय कृषि है वो भारतीय कृषि पूर्णतया मानसूनी जलवायु पर निर्भर करती है। मतलब जो मानसून हमें स्पष्ट होता है, जो वर्षा ऋतु हमें स्पष्ट होती है, उस वर्षा ऋतु के कारण ही फसलों का उत्पादन क्या होता चला जाता है, बढ़ता हुआ चला जाता है। और जलवायु जलवायु में क्या है, भारत की जो जलवायु है वो मानसूनी जलवायु पर निर्भर है। भारत की जितनी भी कृषि है किस पर निर्भर है? जितनी भी कृषि है वो वर्षा पर निर्भर है। क्योंकि देखिए, एक तो सिंचाई के द्वारा कृषि की जाती है, उसका क्षेत्र जिसको नहरी क्षेत्र बोलते हैं, और एक होता है बारानी क्षेत्र। एक नहरी क्षेत्र होता है और एक होता है बारानी क्षेत्र। यहाँ तो सिंचाई की जा सकती है नहरों, तालाबों, नलकूपों के माध्यम से, लेकिन बरानी वो क्षेत्र होता है जो सिर्फ किस पर निर्भर होता है? वर्षा ऋतु। तो देखिए, ये जो नहरी क्षेत्र है ये भारत में बहुत कम है और बरानी क्षेत्र क्या है, अधिक है। तो जो भारत की कृषि है वो कृषि किस पर निर्भर कर रही है? मानसूनी जलवायु पर निर्भर करती है, भारतीय मानसून पर निर्भर करती है। जैसा मानसून अच्छा होगा फसलों का उत्पादन भी क्या होगा, अच्छा होगा, यहाँ निर्भर कर रही है। इसके बाद में इसके साथ साथ देखें तो कुछ अलग अलग क्षेत्रों में देखें भारत के अंदर तो विविध प्रकार की जलवायु स्पष्ट होती है। जैसे दक्षिणी भारत की बात करेंगे, वहां पर तापमान सम प्रकार का पाया जाता है कुछ क्षेत्र में। फिर जैसे उत्तर की बात करेंगे तो तापमान परिवर्तित हो जाता है। हिमालय की बात करेंगे तो सदैव क्या दिखाई दे रही है, बर्फ दिखाई दे रही है। तो भारत के अंदर ही अलग अलग प्रकार की क्या पाई जा रही है, जलवायु पाई जा रही है। और इस विविध प्रकार की जलवायु के कारण क्या है, विविध प्रकार की फसलें भी दिखाई देती हैं, क्योंकि जलवायु के अकॉर्डिंग ही फसलों का उत्पादन किया जाता है। ये नहीं कि आप जो रेतीला एरिया है, मरुस्थलीय क्षेत्र है, वहाँ पर कांजू या बादाम का उत्पादन कर सको, ऐसा कतई ही नहीं है। लेकिन उसके लिए एक इन्वायरमेंट क्रिएट करना पड़ेगा आपको, ठीक है। और जलवायु विविधता और कृषि जो विविधता आपको फसलें संबंधी दिखाई दे रही है, इसी के कारण क्या है, भारतीय फसलों का एक प्रारूप स्पष्ट किया गया है उसी जलवायु के अनुसार। जैसे हमने देखा है पीछे रबी की फसल, खरीफ की फसल, जायद की फसल, ये एक प्रारूप स्पष्ट होता है इसमें कौन कौन सी फसलें हैं। और इसके साथ साथ में भारतीय कृषि की क्या क्या विशेषताएं हैं, क्या क्या चीज़ उसमें समाहित हैं। हम भारतीय कृषि की बात करते हैं तो उसमें कौन कौन सी विशेषताएं सम्मिलित हैं, उन विशेषताओं की बात हम करेंगे। तो चलिए हम बात करते हैं भारतीय कृषि की विशेषताएं। पॉइंट के माध्यम से देखेंगे भारतीय कृषि की विशेषताएं।
नंबर एक बात करते हैं, भारतीय कृषि मुख्यतः किसके लिए की जाती है? निर्वहन के लिए की जाती है। भारतीय कृषि जो की जाती है वो किसके लिए? निर्वहन के लिए। अभी थोड़ी देर पहले हमने देखा था जीविकोपार्जन के लिए भारतीय कृषि का महत्वपूर्ण योगदान है, क्योंकि जैसे जैसे जनसंख्या बढ़ती गई जो खाद्य आपूर्ति है उसको पूरा करने के लिए फसलों का उत्पादन करना पड़ा और अधिकतर जो फसलें हैं वो खाद्यान्न फसलों के अंतर्गत सम्मिलित हैं। तो जो भारतीय कृषि का स्वरूप नजर आ रहा है वो कैसा आ रहा है? निर्वहन का स्वरूप नजर आ रहा है। और भारतीय कृषि पर क्या है, नंबर दो बात करेंगे, जनसंख्या का दबाव जो है वो दबाव अधिक दिखाई दे रहा है। जनसंख्या का दबाव क्या दिखाई दे रहा है? अधिक दिखाई दे रहा है। फिर हम बात करेंगे कि भारतीय कृषि में एक हरित क्रांति की अवधारणा हुई थी उन्नीस सौ साठ इकसठ की बात करेंगे, स्वामीनाथन, एम स्वामीनाथन या नॉर्मन बोरलॉग की हम बात करते हैं, तो उन्होंने ऐसे कुछ उन्नत बीज बताए थे, कुछ मशीनों का आविष्कार था, उसका प्रयोग कृषि में बताया था। ऐसे कई कारक थे, रासायनिक खादों का, पेस्टिसाइड उर्वरकों का कुछ उपयोग बताया था जिससे फसलों का उत्पादन क्या है, बढ़ सके। तो हरित क्रांति के कारण कृषि में जो मशीनीकरण है वो तो प्रारंभ हो गया, लेकिन उसका जो स्तर है वो स्तर कैसा रहा, कम रहा। जैसे जैसे हाई टेक्नोलॉजी बढ़ती गई वैसे वैसे हम उसके अकॉर्डिंग नहीं चले। पूर्णतः मशीनीकरण की बात करेंगे तो भारतीय कृषि पूर्णतः मशीनीकरण पर आधारित है, आज भी नहीं है। ये इसकी विशेषता स्पष्ट हो रही है। फिर हम आगे देखेंगे भारतीय कृषि किस पर निर्भर है? मानसून पर निर्भर है। और जहां मानसून नहीं है वहां पर क्या किया जाता है? सिंचाई की जाती है। लेकिन धीरे धीरे क्या है, सिंचाई के विकास में काफ़ी तेजी हुई है और वर्तमान की दृष्टि से बात करेंगे तो आज भी बहुत क्षेत्र जो बरानी क्षेत्र हैं वो बहुत मिलता है जो सिर्फ और सिर्फ किस पे आधारित है? मानसून पर आधारित है। इसलिए हमने एक विशेषता देखी है कि भारतीय कृषि किस पे आधारित है? मानसून पर आधारित है। और भारतीय कृषि में एक चीज़ और देखी कि साथ साथ में क्या किया जाता है, पशुपालन भी किया जाता है। पशुओं का जो स्थान है वो महत्वपूर्ण माना जाता है भारतीय कृषि में। छठा हमने देखा कि भारतीय कृषि के अंतर्गत फसलों की विविधता भी स्पष्ट होती है, अलग अलग प्रकार की फसलों का उत्पादन किया जाता है। और फसलों के उत्पादन के साथ साथ में हम ये देखेंगे कि भारत के अंतर्गत जो ऋत्विक विविधता है वो वो भी क्या है, स्पष्ट होती है। कृषि के अंतर्गत जो ऋत्विक स्पष्टता जो विविधता है वो स्पष्ट होती है। ऋतु का मतलब सीजन के अकॉर्डिंग फसलों का उत्पादन किया जाता है। सर्दी में सर्दी की फसलें, ग्रीष्म ऋतु में ग्रीष्म ऋतु की फसलें, इस प्रकार से। और ये जो रबी, खरीफ, जायद है, इसकी बात हम नेक्स्ट वीडियो में करेंगे। तो आशा करता हूँ कि आपको वीडियो अच्छे समझ में आएगा और thank you very much.